जय मसीह की दोस्तों, सैबत स्कूल के इस लेसन स्टडी में आपका फिर से स्वागत है। हम पाठ सात पढ़ते आ रहे हैं और आज हम बुधवार का जो पाठ है उसे हम अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है क्षमा को व्यक्तिगत बनाना। क्षमा को व्यक्तिगत बनाना। तो बहुत ही पर्सनल एक्सपीरियंस है यह क्षमा, है ना। बहुत किसी के जीवन में यह बहुत मुश्किल होती है, किसी के जीवन में आसान, मगर आज हम देखेंगे कि ये इस क्षमा को हम व्यक्तिगत अनुभव कैसे बनाएं। तो एक प्रश्न हम पूछेंगे, क्या आपको किसी को माफ़ करने की ज़रूरत है? सोचिएगा, क्या कोई है जिसको आप माफ़ करने में बहुत देर लगा रहे हैं? तो यहाँ है, आपको क्या करना चाहिए, हमें क्या करना चाहिए? हमें उन्हें स्वीकार, हमें स्वीकार करना चाहिए कि हम आहत हैं, हम आहत हैं। ऐसा करना हमेशा आसान तो नहीं होता, ऐसा करना हमेशा आसान तो नहीं होता, लेकिन कभी कह कभी कभी हम अपनी भावनाओं को छिपाना चाहते हैं या ऐसा व्यवहार करना चाहते हैं जैसे कोई हमें चोट नहीं पहुंचाता है। कभी-कभी हम ऐसा दिखाते हैं कि नहीं, मुझे कुछ नहीं, मैं ठीक हूँ, मुझे कुछ चोट नहीं पहुंची, ठीक है, ऐसा हम दिखाते हैं, मगर मन में हम कई सारी वह चीज़ें, चोट को हम छिपा कर रखते हैं, है ना। लेकिन परमेश्वर को हम बताते हैं कि हमारा गुस्सा होना ठीक है, है ना। परमेश्वर को हम बताते हैं, जब हम प्रार्थना करते हैं तो हम कहते हैं कि प्रभु ये ऐसे ऐसे चीज़ें हो रही हैं, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। ऐसा कहना क्या गलत है? जी नहीं, हम बिल्कुल बस बता सकते हैं, हम परमेश्वर से हर वह चीज़ कह सकते हैं। और हम बाइबल में यह भी देखते हैं कि भजन का जो लेखक है हर समय ऐसा करता है, बेझिझक परमेश्वर को बताइए कि आपको क्या नापसंद है, क्या पसंद नहीं है। ईश्वर को बताइए कि जिस तरह से किसी ने आपके साथ व्यवहार किया है, किसे बताना चाहिए? हमें दूसरे लोगों के पास नहीं बताना चाहिए कि इस इंसान ने मेरे तरफ मुझसे ऐसे व्यवहार किया, ऐसे चोट पहुंचाया। तुम किसी और को बताने की कोई ज़रूरत ही नहीं, हमें बस परमेश्वर को बताना है कि ऐसे ऐसे इस इंसान ने मेरे साथ व्यवहार किया है और इस तरह से उसने मुझे दुख दिया है और वह मुझे परेशान करता है। बेझिझक होकर परमेश्वर से आप कह सकते हैं, भजन के लेखक की तरह हम भी कह सकते हैं। यूसुफ के इस कहानी में हम उसे रोते हुए देखते हैं, है ना? यूसुफ रोते हुए पाया गया था। तो सोचेगा वह तो क्षमा तो करता है, मगर उसके दिल में अपने भाइयों ने जो कुछ भी बुराइयां उसके तरफ की थी उसे याद करने पर उसे बहुत बुरा भी लगता है और वह उसे अपने दिल में छिपा कर वह रोता है। अपने अतीत के कुछ दर्द का महसूस वह ज़रूर करता है। हाँ, जब लोग हमें चोट पहुंचाते हैं तो हमारे दिल में बहुत वह दर्द महसूस हम करते हैं। इसे हम नहीं, ऐसे नहीं कर, अनदेखा नहीं कर सकते, हमें दर्द महसूस होता है। यीशु क्रूस पर क्या करता है या क्या कहता है? किसी को क्षमा करने के सबसे अच्छे समय, सबसे अच्छे समय के बारे में उसके शब्द हमें क्या बताते हैं? यह हमें लूक के ट्वेंटी थर्ड चैप्टर में थर्टी फोर्थ वर्स में हमें मिलता है। यीशु क्षमा मांगने के लिए हमारी प्रतीक्षा नहीं करते, कभी वेट नहीं करते कि हाँ आ, मेरा बेटा मेरी बेटी मेरे पास आएंगे, मुझे क्षमा करने के लिए पूछेंगे, फिर मैं उसे क्षमा करूँगा। जी नहीं, यीशु हमारी प्रतीक्षा नहीं करते क्षमा मांगने के लिए। इसलिए हमें उस व्यक्ति की प्रतीक्षा नहीं करना चाहिए जिसने हमें क्षमा मांगने के लिए उकसाया था। हमारी क्षमा को दूसरे लोग स्वीकारने से पूर्व ही हमें उन्हें क्षमा करना चाहिए। कभी वेट मत कीजिएगा, प्रतीक्षा मत कीजिएगा कि जिसने भी तुम्हें तुमसे बुरा व्यवहार किया है कि वह आना चाहिए, आपसे सॉरी कहना चाहिए या आप आपसे माफ़ी मांगना चाहिए, आप फिर उसे माफ़ करेंगे, उसकी प्रतीक्षा मत कीजिएगा। अगर प्रभु ने प्रतीक्षा की होगी तो आज हमारा जो स्थिति है वह कैसा होगा। प्रभु, प्रभु ने हमें, हम मांगने से पहले ही हमें माफ़ किया है। सो उसी तरह हमें भी दूसरों को उनके माफ़ी मांगने से पहले प्रतीक्षा न करते हुए उन्हें हमें माफ़ करना चाहिए। ऐसा हम यह सीखें इस पाठ से पढ़ते हैं। दो वचन हमें दिए गए हैं जो लूक के six chapter twenty eighth verse और मैथ्यू के fifth chapter forty fourth verse में हम देखते हैं कि हमें इस बारे में यह सिखाते हैं कि हमें उन लोगों के बारे में कैसा महसूस करना चाहिए जो हमें चोट पहुंचाते हैं। हमें उन्हें क्या दिखाने की आवश्यकता है। जो कोई भी इंसान आपको चोट पहुंचाता है तो हमें उन्हें क्या दिखाना चाहिए, क्या बताना चाहिए, किसकी आवश्यकता है, हम देखेंगे। क्षमा और प्यार दोनों एक विकल्प के साथ शुरू होते हैं। क्षमा और प्यार दोनों भी एक विकल्प के साथ वह शुरू होते हैं। वे एक भावना से शुरू नहीं करते हैं, वह एक भावना के साथ शुरू नहीं करते। हम लोगों को माफ़ करने का विकल्प बना सकते हैं। हम लोगों को माफ़ करने का जो विकल्प है उसे हम बना सकते हैं। भले ही हम उन्हें अभी तक माफ़ करने के लिए तैयार न हो, पर उसे माफ़ कर दीजिएगा। तैयार नहीं मगर माफ़ कर दीजिएगा। परमेश्वर जानता है, परमेश्वर जानता है कि मनुष्यों से तो यह नहीं हो सकता, परंतु परमेश्वर से हो सकता है, क्योंकि परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है। हम कहते हैं ना कि परमेश्वर से सब कुछ पॉसिबल है, कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। जो इंसान को इम्पॉसिबल होता है वो खुदा से पॉसिबल होता है। वह हम मार्क के टेंथ चैप्टर ट्वेंटी सेवेंथ वर्स में हम देखते हैं। यीशु हमें उन लोगों के लिए प्रार्थना करने के लिए कहते हैं जो हमें चोट पहुंचाते हैं। क्या आज आपके जीवन में कोई ऐसा इंसान है जिसने आपको चोट पहुंचाया है? प्रभु कहते हैं उनके लिए प्रार्थना कीजिएगा। ज़रूर खुदा उस, उस कार्य से आपको बाहर आने में, उन्हें क्षमा करने में ज़रूर मदद करेंगे। हाँ, क्षमा करना हमेशा आसान नहीं होता। किसी को क्षमा करना इतना आसान नहीं। अन्य लोगों ने हमें जो पीड़ा दी है वह बहुत भयानक हो सकती है। हम कैसे, हम कै, हमने बहुत सारे लोगों को देखा होगा, सुना होगा कि, आ, कि आप इन्हें माफ़ कर दीजिएगा, तो वह कहेंगे क्या, क्या आपको पता है कि यह इंसान ने मेरे खिलाफ क्या किया है, कैसे व्यवहार किया है, कैसे आ, शब्दों का प्रयोग किया है। आ, तो वह बहुत सारे रीजंस देने लगते हैं कि मैं इसे माफ़ कैसे कर सकता हूँ। पर यहाँ हम देखते हैं कि हमारा दुख हमें आहत, टूटा हुआ और अपंग दिलों के साथ छोड़ सकता है। अगर हम इसकी अनुमति देंगे, जब हम अनुमति परमेश्वर को देते हैं कि हमें चंगाई दो, तब हमें चंगाई मिल सकती है। एक पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है, अनुमति देता है, टेस्ट करो, मुझे दवाई दो, तभी ही वह ठीक हो सकता है। अगर वह बस घर में बैठकर मुझे यह दर्द है मगर मैं आगे नहीं जाऊंगा, मैं अनुमति नहीं दूंगा, मैं कोई टेस्ट नहीं करूँगा, अगर वह बैठेगा तो उसे चंगाई कैसे मिल सकती है? तो हमारे जीवन में भी अगर हम प्रभु को अनुमति देते हैं तो हमें ज़रूर वह चंगाई दे सकते हैं। तो हम देखते हैं कि जो लेकिन जो क्रोध और घृणा को पकड़े नहीं रहना चाहिए। हमें इन क्रोध को, इस घृणा को अपने आप में पकड़े नहीं रहना चाहिए। अगर हम ये सब पकड़ते हैं तो हम चंगाई नहीं पा सकते। गुस्सा और नफरत चंगाई प्राप्त करने में मदद बिल्कुल भी नहीं, बहुत ही कठिन बनाते हैं, वह मदद ज़रूर नहीं करते। आ, हमारे दिल में जो भी गुस्सा या नफरत से जो भरा होता है तो उपचार जो है असंभव हो सकता है। तो अगर हमें उपचार चाहिए तो हमारे दिलों में जो भी नफ़रत है, जो कोई भी गुस्सा है, क्रोध है, घृणा है, इसे सब हमें छोड़ देना चाहिए, तभी हमें चंगाई प्राप्त होगी। इसे हम अच्छी तरह से कहाँ सीखते हैं? क्रूस पर। क्रूस हमें माफ़ करने के लिए परमेश्वर द्वारा अदा की गई कीमत का सबसे अच्छा उदाहरण है। वह जानता था कि बहुत से लोग उसे अस्वीकार करेंगे। प्रभु पहले ही जानते थे कि मैं क्रूस पर मेरा जीवन दूँगा, फिर भी कई लोग मुझे क्या, मुझे अस्वीकार नहीं करेंगे। फिर भी उन्होंने अपने आप को नहीं रोका, उन्होंने उनकी कुर्बानी दी। उन्हें, उन्होंने आ, हम, हम पर उनकी जो क्षमा है, जो माफ़ी है, पहले ही उन्होंने दे दी। अगर यहोवा हमारे लिए ऐसा कर सकता है तो हम, हम भी दूसरों के प्रति यह कर सकते हैं, हम दूसरों को माफ़ कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी कठिन हो सकता है, लेकिन असंभव नहीं। प्रभु से क्षमा करने की ताकत हम प्रार्थना में पूछ, पूछने की हम, आ, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसकी आवश्यकता को हम महसूस करें, दूसरों को हम क्षमा करें। प्रभु हमें आशीष दे।